कोरोना वाइरस को लेकर सरकार अती गंबीर बनी हुई है प्रदेश में ढिलाई के चलते 30 मार्च 2020 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात द्वारा नॉड़ा के डियम पर गाज गेर दी गई थी जिससे उत्तर प्रदेश प्रशासन में हडकंप मचा हु लोकडाउन के आठवे दिन जिला बागपत का भ्रमण किया तो कुछ ऐसी बाते सामने आई मजदूर पलायन कर अपने पैत्रिक स्थान उपर लोट रहे हैं कुछ बाते उन मजदूरों के सामने संकट का सबब बनी हुई हैं उत्तर प्रदेश के जिला मुजफर नगर और मुजफर के रहने वाले जम्मू कश्मीर से किसी टुर्क में बैट कर अपने घर लट रहे थे। टुर्ग वाले ने सभी लोगों को हरियाना में उतार दिया। वहां तयनात पुलिस बल के साथ चौकी इंचार्ज ने हमें हर्याणा में वापस जाने के लिए नाव में ही बिठा दिया था अगले ही पल फिर वही पुलिस बल हमें मेडिकल चेकप के लिए रिवर पार्क में लाकर ठहरा दिया वहां उपरोक्त सभी लोगों का डॉक्टर प्रदीब कुमार मेडिकल ऑफिसर ची बागपत करण सिंग ची एच ओ और मनोज कुमार द्वारा अपने टीम को लेकर लगभग 13 लोगों का मेडिकल मुआइना किया डॉक्टर प्रदीब कुमार ने हमारे समवाधाता से बात करते हुए बताये कि सभी लोग स्वस्थ और सभी लोगों को एक दूसरे से एक मीटर की दूरी बनाए रखने के लिए भी कहा करोना वाइरस पर काफी जानकारी भी थी अब उपरोक्त सभी पीडित लोग अपने अपने घर जाना चाते हैं लेकिन नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि हरनाके पर बार बार सभी को रोका ज जाता है उपरोक्त लोगों का कहना था कि ऐसी कोई व्यवस्था बनाई जाए जिससे की एक बार जांसे गुजरने के उपरां उन सभी लोगों को अपने अपने घर लोटने में असानी हो इसका इंतजाम भी सरकार को करना चाहिए बागपत से इर्शाद आलम की रिपोर्ट जिस पर हम खड़े हैं और आप देखे पीछे ये बागपत के लाच जुन्दा है राचोपी पड़ती है जिस पर पुलिस मुस्थेद है ऐसा लग रहा है कि कल लोगेडा में जैसे कि मुक्यमंती में गाज देरी ती उसका अच्छा फासर देखने को असर मिल रहा है पुलि कि नहीं निकलने भी जा रहा है मुक्खे मंतीरी दुबारा किये गए दोरे का अच्छा फासा असर देखने को मिल रहा है पुलिस मुस्थेद है कि करोना के चलते लोगों में भैदी है है कि साथ साथ पुलिस बड़ी महनत कर रहे है 24 खंटे मुस्थेद रहेकर जूटीबर कोरोना के साथ शुद्द कर रही है यह था बगते हैं अच्छा फासा सननाटा पसरा हुआ है और मुक्खे मंतीरी के दोरे का अच्छा फासा देखने को मिल रहा है असर देखने को मिल रहा है ऐसे में कोई भी अपने घर से बाहर नहीं निकल रहा है जब से मुख्यमंत्री, उत्रप्रदेश, अधित्पिनाथ, योगीजी ने नौएडा में कोयनने जगे भर्मन किया है तब से पूरी यूपी के अंदर क्या सब जगे खास औरता है हमारे जिले बागपत के अंदर अच्छा खासा सन्नाटा देखने को मिल रहा है हम गाड़ी से चल रहे हैं और चलते चलते आपको लाइब दिखा रहे हैं ये रोड पर देखिए बिल्कुल कोई बहान नहीं, कोई व्यक्ति नहीं सन्नाटा ये है मुख्यमंत्रिय अधिनात योगी का अच्छा खास आसर किस रास्ते से आ रहे हैं कहा जाना है कहा जाना है कहां से आप किधर से आ रहे हैं कि अप उब हम आप क्यों आए ऐसे कर्द 有 कि चरते हैं परिशानी चीज बैसे क्या परिशानी अ प्रशम से तो सुना जा रहा था कि अधिने जिन बन रहे है और धर में आप जहां काम कर रहे हैं तो आप इधर से आ रहे थे जिस काड़ी में उतारा कि वहां से जाओ यमनागे राश्के से तो वहां उन्हें पुलिस मिली थे आपको पुछा आपको यहां पर लियाई जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आज वहां पुछा आपको यहां लेकर आए जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आज लोग डाउन का आठवा दिन है और रोड पर सन्नाता पसरा हुआ है आप देख सकते हैं बड़े वहांनों को भी पूछाच के बाद की इसाने के जा रहा है जोटा आपार नजर में आ रहा है जोटा आपार नाता दिए सुम्पुछ पर तक की से पूस्ताच की जाती है और सभी निक्नोने के जाता है यह मटोधर के आप सभी पर है जो बागपद की सीमा पर लगा है यहां पुछ मुटभ है इस अपना काम कर रही है कर देख सकते हैं पीचे गाड़ी को रोका हुआ है और फुलिस की दीवान को बिना पूस्ताच के नहीं जाने दे रही है आप देख सकते हैं पीचे काड़ी को रोका हुआ है और पुलिस अच्छे से चानविन कर रही है